गाइस कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Itel A seventy के कैमरा फीचर्स के बारे में। आज की इस वीडियो में आपको इस फ़ोन की कैमरा सेटिंग्स बताने वाला हूं। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको कैमरा ओपन कर लेना है। ओके, तो यहाँ से आपका सिंपल कैमरा रहता है, तो यहाँ से आप इस तरीके से फ़ोटो ले लेते हैं और यहाँ पर आपको मिल जाता है वीडियो का ऑप्शन, तो यहाँ से आप इस तरीके से वीडियो भी बना सकते हैं। ओके, अब वीडियो बनाते बनाते आपको रोकनी है तो यहाँ पर रोक सकते हैं। अब यहाँ पर दूसरी जगह पर जाने के बाद आप एक मिनट बाद या फिर दो मिनट बाद फिर से वीडियो स्टार्ट करना चाहते हैं वहीं से, तो यहाँ से आपको इस तरीके से दोबारा से क्लिक कर देना है, तो यहीं से आपकी वीडियो दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। अब आप वीडियो में कहीं भी वीडियो बनाते बनाते एक फ़ोटो लेना चाहते हैं तो यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपका वीडियो बनाते बनाते एक फ़ोटो भी आ जाता है और बीच के ऑप्शन से क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर वीडियो आपकी कंप्लीट हो जाती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है दस अस्सी पिक्सल और तीस एफ पी एस। तो यहाँ से अगर क्लिक करेंगे इस तरीके से आप यहाँ पर क्वालिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये सात सौ बीस पिक्सल और तीस एफ पी एस पे हो जाती है और दोबारा इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दस अस्सी पिक्सल्स और तीस एफ पी एस पे वीडियो हो जाती है। ओके, अब यहाँ पर आपको ये मिल जाता है फ्लैश लाइट का ऑप्शन। वीडियो में अगर आप फ्लैश लाइट ऑन करना चाहते हैं तो यहाँ से इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। अब यहाँ पर आपकी वीडियो भी बनेगी और फ्लैश लाइट ऑन रहेगी, मतलब अंधेरे में भी आप वीडियो बना सकते हैं। और यहाँ से इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो ये ऑफ हो जाती है। ओके, नेक्स्ट आपको इधर की ओर सर्व करना है और यहाँ पर ये मिल जाता है पोर्ट्रेट का ऑप्शन। तो इससे क्या होता है, जिस बंदे का आप फोटो ले रहे हैं उसका फोटो क्लियर आएगा बिल्कुल, और पीछे का जो भी होता है बैकग्राउंड वो ब्लर हो जाता है, वो धुंधला हो जाता है। ओके, तो यहाँ से आप ये कर सकते हैं। नेक्स्ट इसमें भी आपको यहाँ पर फ्लैश लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर जैसे कि अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से फ्लैश लाइट तुरंत ऑन हो जाती है और यहाँ पर ऑटो पर कर देंगे तो क्या होता है, अगर आप अंधेरे में फ़ोटो शूट करेंगे तो ऑटोमेटिकली फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी और उजाले में फ़ोटो शूट करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर फ्लैश लाइट ऑफ रहती है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर लो लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। इससे क्या होता है कि यहाँ पर अगर आप कम उजाले में बहुत ही मतलब लो लाइट में अगर फ़ोटो शूट करेंगे तभी आपका काफ़ी क्लियर फ़ोटो आ जाता है। जैसे कि यहाँ पर अभी मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर ये है, इस ऑप्शन से आप देख पा रहे हैं इसकी क्वालिटी और यहाँ पर लो लाइट पर जाके क्या क्वालिटी। ओके, तो यहाँ पर अभी तो अच्छी खासी लाइट है, तब भी यहाँ पर थोड़ा सा इंप्रूव कर रहा है ये लाइट को। ओके, तो यहाँ पर लाइट को बढ़ा देता है ये। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिल जाता है प्रो का ऑप्शन। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जिन्हें यूज करके आप अपने फ़ोन के फ़ोन में कैमरे की क्वालिटी को और भी इंप्रूव कर पाएंगे। ये डी एस एल आर वाले कुछ फीचर्स होते हैं, जैसे कि आई ओ एस है, तो आप इसे इस तरीके से बड़ा करना चाहें तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं इस तरीके से। ओके, यहाँ पर जितना भी बढ़ाना चाहें वो यहाँ पर आप कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, जो भी क्वालिटी करना है तो यहाँ पर ऑटो पर करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली बढ़िया रहता है। और यहाँ पर अगर आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करना चाहें तो वो कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट मोर के ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको मिल जाता है एच डी आर और प्रोनोमा। तो प्रोनोमा से क्या होता है कि यहाँ पर प्रोनोमा पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक पूरे ग्रुप का आप फोटो ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम अभी आते हैं तो यहाँ से मैं फ़ोटो लेना चाहता हूँ। ओके, तो यहाँ से लेके इस तरीके से और यहाँ तक का फ़ोटो ले लिया है। ओके, तो इस तरीके से आप पूरा फ़ोटो ले सकते हैं एक ग्रुप का। तो यहाँ पर अभी दिखाते हैं, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ से लेके पूरा इतना लंबा फ़ोटो हमारा आ जाता है। और वैसे अगर आप सिंपल फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ से सिर्फ इतना फ़ोटो आता है, यानी कि अगर सिंपल कैमरे से लेते हैं तो इतना फ़ोटो आएगा, सिर्फ सामने के बंदे फ़ोटो में आ पाएंगे। और यहाँ पे प्रोनोमा से आपके पूरे ग्रुप के फ़ोटो यहाँ पर आ जाते हैं, जितना भी लंबा ग्रुप होता है उसके पूरे फ़ोटोज़ आपके यहाँ पर आ जाते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर एच डी आर का ऑप्शन हो जाता है, इसे ऑन करेंगे तो यहाँ से पिक्चर की क्वालिटी काफ़ी इंप्रूव हो जाती है और यहाँ पर बढ़िया एकदम फ़ोटो आपका शूट होता है। ओके, नेक्स्ट इसे अभी कट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है एक टाइमर का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप तीन सेकंड या दस सेकंड का टाइमर लगा सकते हैं। जैसे कि आप चाहते हैं कि अकेले हैं और यहाँ पर हमने फ़ोन रख दिया और पीछे जाकर फ़ोटो शूट करना चाहते हैं अकेले ही, तो यहाँ पर आप तीन सेकंड या दस सेकंड का टाइम लगा देंगे। जैसे कि यहाँ पर तीन सेकंड का टाइम लगा दिया, अब यहाँ पर हम फ़ोटो शूट करेंगे तो यहाँ पर तीन सेकंड में ये फ़ोटो, तो यहाँ पर आप देख पाएँ तीन सेकंड में फ़ोटो शूट हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप टाइमर का यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पर ये फ्लैश लाइट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये फ्लैश लाइट तुरंत ऑन हो जाएगी और यहाँ से अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। जब उजाले में फोटो फोटो शूट करेंगे तो ऑफ हो जाएगी और अंधेरे में ऑन हो जाएगी। और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये फ्लैश लाइट ऑफ ही रहती है, ओके, ऑन नहीं होती है। नेक्स्ट ए आई का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। यहाँ से अगर ए आई का ऑप्शन को अगर आप ऑन करेंगे तो आपकी पिक्चर की क्वालिटी और वीडियो की क्वालिटी दोनों इम्प्रूव हो जाती है और लाइट को अपने अपने हिसाब से ये एडजस्ट कर देती है। तो यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको कुछ फिल्टर मिल जाते हैं। जैसे कि अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बहुत सारे फिल्टर्स मिल जाते हैं। इस तरीके से अपने फ़ोटो पे आप यहाँ पर इन फिल्टर्स को यूज कर सकते हैं। ओके, इस तरीके से। और यहाँ पर अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने फ़ोटो में इस तरीके से ब्यूटी के लेवल लेवल को बढ़ा सकते हैं। ओके, इस तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिलता है एक सेटिंग्स का ऑप्शन, तो इस वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर रेशियो का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है पिक्चर रेशियो पे। तो यहाँ पे अभी हमारा रेशियो फोर रेशियो थ्री है। ओके, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फोर रेशियो थ्री है। इसे अगर फुल में करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, रेशियो पे जाएंगे, फुल स्क्रीन कर देंगे। अब यहाँ से बैक आते हैं तो यहाँ पे ये हमारा फुल स्क्रीन में आ जाता है, पूरी स्क्रीन में हमारा फोटो आ जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर दोबारा से आते हैं सेटिंग्स पे, उसके बाद यहाँ पर फोटो क्वालिटी पर जाएंगे तो यहाँ पर स्टैंडर्ड या फिर हाई, तो यहाँ पर हाई रखें जिससे पिक्चर की क्वालिटी अच्छी आए, बढ़िया क्वालिटी आए। ओके, नेक्स्ट इसे कैंसिल करते हैं। उसके बाद यहाँ पर लोकेशन अगर आप लाना चाहते हैं अपने फ़ोटो पर तो यहाँ से इसे ऑन करेंगे, परमिशन को अलाउ कर देंगे। तो जैसे वाटर मार्क आता है हमारा उसी हिसाब से यहाँ पर फ़ोटो पर लोकेशन भी हमारा सेट हो जाता है। ओके, और यहाँ पर आपको मिल जाता है मॉडल वाटरमार्क। अगर अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर मॉडल का जो वाटरमार्क होता है तो वो यहाँ पर आपका आ जाता है। इस फ़ोन का नाम A seventy वो यहाँ पर आ जाता है। आप इसमें अपना नाम यहाँ पर नहीं लिख सकते वाटरमार्क पर। ओके, और ना ही डेट एंड टाइम आप अपने वाटरमार्क पर लगा सकते हैं। बाकी अदर डिवाइस में यहाँ पर आप अपना नाम भी लिख सकते हैं और अपना डेट एंड टाइम भी आप वहाँ पर मेंशन करवा सकते हैं वाटरमार्क में, बट इस डिवाइस में सिर्फ यहाँ पर आपका मॉडल का नाम ही आता है। ओके, नेक्स्ट आपका यहाँ पर मिल जाता है टच शूटिंग। तो अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पर कहीं भी क्लिक कर देंगे आप स्क्रीन पर तो आप फोटो शूट कर सकते हैं। और यहाँ से मिल जाता है स्माइल शूट। अगर आप इस इस ऑप्शन को ऑन करते हैं तो आप जैसे यहाँ पर फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ पर फ्रंट कैमरे को यूज कर रहे हैं, तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर एक एक करके यूज करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैंने ये वाला ऑप्शन ऑन किया टच शूटिंग, तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ पर कहीं भी क्लिक करके हम फ़ोटो ले सकते हैं। ओके, इस तरीके से। अब यहाँ पर दोबारा से जाते हैं सेटिंग्स पे, और यहाँ पर अगर आप इस वाले ऑप्शन को ऑन करते हैं स्माइल शूट, तो यहाँ से क्या होता है, अगर आप फ्रंट कैमरे से फ़ोटो लेते हैं तो यहाँ से इस तरीके से मैंने फ़ोटो लिया और मैंने स्माइल किया इस तरीके, जैसे स्माइल करेंगे आप तो यहाँ पर आपका फ़ोटो शूट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पर मिल जाता है फिंगरप्रिंट शूटिंग। अगर आप इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट टच करके आप फ़ोटो ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम आते हैं और जैसे फिंगरप्रिंट टच किया मैंने, यहाँ पर फ़ोटो शूट हो चुका है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको सेटिंग्स पे जाना है और यहाँ पर मिल जाता है शूटर साउंड। तो यहाँ से आपको इसे ऑन कर देना है। तो यहाँ से जो भी अभी साउंड सुनते हैं आप, यहाँ पर ये साउंड आपका आता है। और अगर आप साउंड को बंद करना चाहें तो यहाँ से इस तरीके से ऑफ कर देंगे, यहाँ पर कोई भी साउंड आपका नहीं आता है फ़ोटो पे। जैसे अभी मैंने ऑफ किया, अब यहाँ पर क्लिक किया मैंने तो फ़ोटो शूट हो गया, बट यहाँ पर साउंड नहीं आया। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने अपने डिवाइस में इन फीचर्स को यूज कर पाएंगे। Okay so guys, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।